कराई है और ये इसका फर्स्ट पार्ट है और याद रखिए ये January 2021 का जो है पूरा कंपाइलेशन होगा। यह दो पार्टों में होगा, फर्स्ट पार्ट ये और सेकंड पार्ट इसके बाद आएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस द बेल आइकन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि शूलपनेश्वर वन्य जीव अभ्यारण्य समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो ये जो शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वह गुजरात में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। न्यूज़ क्या थी कि जो ट्राइबल कम्युनिटीज़, ठीक है, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से बोला है कि जो उनका सेंटर का नोटिफिकेशन था कि शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में आती है, ठीक है, उसे वह इको सेंसिटिव जोन बना रहे थे, ठीक है, इको सेंसिटिव जोन। तो उसमें 121 जो गांव थे ना उन्हें नोटिफाई कर दिया गया था कि, तो फिर ये लोग कह रहे हैं यहाँ की कम्युनिटी कि आप अपनी डिसीजन को जो है वह वापस ले लीजिए। ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वह नर्मदा रिवर के जो सतपुड़ा रेंज है, वेस्टर्न सतपुड़ा रेंज, वहाँ पर लोकेटेड है। ये अपना बॉर्डर शेयर करता है मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से। अगला क्वेश्चन है, eminent engineer award for the year 2020 प्रख्यात इंजीनियरिंग पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है 2020 का? तो 2020 का अवार्ड मिला है वी के यादव को। याद रखना, एमिनेंट इंजीनियरिंग अवार्ड 2020 के लिए। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल लॉन्च किसने किया है? तो इसका सही आंसर है एक्सटर्नल मिनिस्ट्री जो है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, इनके द्वारा लॉन्च किया गया है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ और किस संगठन ने, ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है सहायक, ठीक है, यहाँ पे इंग्लिश में ठीक है वो, सहायक एनजी का सफल प्रथम परीक्षण किया है। तो इसका सही आंसर है कि डीआरडीओ और इंडियन नेवी दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर जो है वह सक्सेसफुली जो है पहली टेस्ट ट्रायल किया है सहायक एनजी का। ठीक है, यहाँ पे आप याद रखना कि ये इंडिया की पहली इंडिजीनियसली डिजाइंड और डेवलप्ड एयर ड्रॉप्ड कंटेनर है ये। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2020 जीता है? तो इसका सही आंसर है बिहार ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा संगठन ग्रीन प्रोपल्सन तकनीक विकसित कर रहा है? इसका सही आंसर है इसरो। जो इंडिया की स्पेस एजेंसी इसरो जो है, ठीक है, वो डेवलप कर रही है ग्रीन प्रोपल्सन टेक्नोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, 2020 के लिए तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर है पंडित सतीश व्यास। ठीक है, इन्हें कौन सा सम्मान मिला है? तानसेन सम्मान। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने, किस कंट्री ने गर्भावस्था के 14वें सप्ताह तक गर्भपात को वैध कर दिया है? किस कंट्री ने लीगलाइज्ड कर दिया है अबॉर्शन फोर्टीन्थ वीक की प्रेगनेंसी तक का? तो इसका सही आंसर है अर्जेंटीना, ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और chief executive officer railway board का किसे बनाया गया है? मतलब आपसे पूछा गया है कि रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी का पदभार किसने संभाला है? तो इसका जो सही आंसर है वो है Suneet Sharma. Option B is the right answer, जो कि रेलवे बोर्ड के सीईओ और नए चेयरमैन बने हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कास्ट स्टिकर वाले वाहनों के मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की है? जो लोग अपनी गाड़ी पर, जैसे बाइक पर या फिर कार पर स्टिकर लगा लेते हैं कास्ट से रिलेटेड, जैसे कि कुछ भी लगा लेते हैं, ठीक है, जाट, राजपूत, इस टाइप से, तो उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। तो वो कौन से स्टेट है? उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्राधिकरण आई सी जी ई टू के जेंडर पार्क टू संस्करण का आयोजन करेगा? यहाँ पर बात की जा रही है <coughs> सॉरी कि कौन सी अथॉरिटी है वह ऑर्गेनाइज करेगी जेंडर पार्क का सेकेंड एडिशन आई सी जी ई टू। सबसे पहले जेंडर पार्क कहाँ बनाया गया है? केरला में, ठीक है, केरला में बनाया जा रहा है। और कौन सी अथॉरिटी जो है वो ऑर्गेनाइज कर रही है? United Nation Women, option B. ठीक है, केरला गवर्नमेंट ने बोला है कि वह जेंडर पार्क बनाएगी, किसके साथ पार्टनरशिप करके? यूनाइटेड नेशन वुमेन के साथ मिलकर, ठीक है, जो कि सेकेंड एडिशन होगा international conference on gender equality का। कहाँ पर बनाया जाएगा? कोझिकोड। अगला क्वेश्चन है, क्वांटम रैंडम नंबर जनरेटर का विकास किसने किया? ये एक जनरेटर है, ठीक है, और इसका नाम क्या है पूरा? क्वांटम रैंडम नंबर जनरेटर। ये किसने विकसित किया? डीआरडीओ ने। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनडीपी इंडिया ने भारत के पहले सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड को लॉन्च करने के लिए किस निकाय के साथ सहयोग किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने इंडिया में, ठीक है, यूएनडीपी इंडिया ने भारत का पहला, इंडिया का first social impact bond launch करने के लिए पिंपरी चिंचवाड़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो कि पुणे में है, इसके साथ सहयोग किया है। Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, आईआईएम संबलपुर समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो संबलपुर कहाँ है? उड़ीसा में। तो ये कहाँ पे स्थित होगा? उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की नए चेयरमैन कौन बना है? तो कौन बना है? सेल जिसे बोला जाता है, उसका चेयरमैन बने हैं सोमा मंडल, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, नॉर्थ ईस्ट का पहला विशिष्ट जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो ये जो जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट जो है वह नॉर्थ ईस्ट का कहाँ पर स्थित है? ये मेघालय में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। याद रखना, नॉर्थ ईस्ट का पहला स्पेशलाइज्ड जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट।
अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र आमंत्रण अभियान किन दो राज्यों में आयोजित किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है अरुणाचल प्रदेश और असम। ठीक है, ऑप्शन बी इसका ठीक आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा ब्रह्मपुत्र आमंत्रण अभियान ये जो पूरा कैंपेन है वह अरुणाचल प्रदेश और असम में, ठीक है, यहाँ पर आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इंडिया के साथ 10 मिलियन डॉलर का एक लोन एग्रीमेंट साइन किया है जो कि सपोर्ट करेगा हॉर्टिकल्चर को। तो ये किस स्टेट में 10 मिलियन डॉलर का जो लोन है वह हॉर्टिकल्चर को सपोर्ट करेगा? तो इसका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन सी। इसके लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 10 मिलियन डॉलर का लोन दिया है। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में आम लोगों के नाम ले जाने वाला भारतीय उपग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर है कौन ले जाएगा कॉमन मैन के नेम, ठीक है, कहाँ पर, स्पेस में। इसका सही आंसर है P S L V C fifty one, option C. Sorry, next question है, फर्दो ईंधन संवर्धन संयंत्र में 20% शुद्धता तक यूरेनियम को समृद्ध करने की योजना किस कंट्री की है? यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन सी कंट्री है जो कि अपना जो एनरिचमेंट प्लान है, ठीक है, फर्दो फ्यूल एनरिचमेंट प्लान, वहाँ पर यूरेनियम की जो शुद्धता है उसको 20% तक करेगा। तो इसका सही आंसर है ईरान, ऑप्शन ए। ठीक है, ये क्या करेगा, यूरेनियम को 20% प्योरिटी तक लेकर आएगा। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री को आईयूसीएन समर्थित एशिया संरक्षित क्षेत्र भागीदारी के सह अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? यहाँ पर पूछा गया आपसे कि कौन सी कंट्री को जो है वह चूज किया गया है कि वह को चेयर करेगा IUCN supported Asia protected areas partnership को। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा हमारा इंडिया, ऑप्शन ए। ठीक है, तो ये ये बिल्कुल ठीक आंसर है कि जो इंडिया होगा ना वो IUCN supported Asia protected areas partnership को को चेयर करेगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने किसान फसल राहत योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारा झारखंड। जो झारखंड स्टेट है ना उसने लॉन्च किया है किसान फसल राहत योजना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आईएएफ जोधपुर में किस कंट्री की वायुसेना के साथ अभ्यास स्काई रोस में भाग लेगी? यहाँ पर बात की जा रही है कि आईएएफ, ठीक है, किस कंट्री की एयरफोर्स के साथ, आईएएफ का मतलब होता है इंडियन एयरफोर्स, किस कंट्री के एयरफोर्स के साथ स्काई रोस नाम की एक एक्सरसाइज है उसमें पार्टिसिपेट करेगी और ये जो एक्सरसाइज है वह जोधपुर में होगी। तो इसका सही आंसर है फ्रांस, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशियन डेवलपमेंट बैंक किस कंट्री में बिजली उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के लिए 231 मिलियन अमेरिकन डॉलर का लोन देगा? तो इसका जो सही आंसर है वो किसको देगा? वो असम को, ऑप्शन डी। यहाँ पर क्वेश्चन बोला जा रहा है, एक बार बता देती हूँ कि जो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वह प्रोवाइड करेगा 231 मिलियन का लोन, ठीक है, किसके लिए? इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कैपेसिटी के लिए असम को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कोविड नाइन्टीन के खिलाफ राष्ट्र का पहला स्वदेशी रूप से विकसित डीएनए वैक्सीन है? तो यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे कि which of the following is the nation का पहला इंडिजीनियसली डेवलप्ड, देश में ही निर्मित डीएनए वैक्सीन, ठीक है, उसका नाम क्या है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ? तो इसका जो सही आंसर है वो है ZyCoV D, option A. Next question है, जिब्राल्टर निम्नलिखित में से किस प्रायद्वीप के दक्षिणी सिरे पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आइबेरियन पेनिनसुला, ऑप्शन ए। ठीक है, लोकेशन से बता देती हूँ आपको, ये, ये आप देख रहे होंगे, ठीक है, ये रहा पूरा, ठीक है, ये आइबेरियन पेनिनसुला है। ये हम ना क्विक रिवीजन कर रहे हैं इसलिए मैं इसका डिटेल आपको नहीं बता रही हूँ। डिटेल मैंने ऑलरेडी जो डेली की वीडियोस होती हैं वहाँ पर काफ़ी डिटेल से समझाए हुए क्वेश्चन। ये है मंथली, आप एक जल्दी से रिविजन्स कर लें, ठीक है। ये आइबेरियन पेनिनसुला है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा। अगला क्वेश्चन है, which has become the first Khelo India sports school from north east. North east का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर है असम राइफल स्कूल। तो असम राइफल स्कूल किस ऑप्शन में? सी ऑप्शन में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय नौसेना को आठवां लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी शिप वितरित किया है? यहाँ पर बात की जा रही है एक शिप जो इंडियन नेवी को दिया गया है और वो एट्थ लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी है, ठीक है। तो किसने किसने दिया ये, किसने बना के दिया है, क्वेश्चन ये है। तो इसका सही आंसर है जो G R S E, option A, ठीक है। जी आर एस ई यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, उसका फुल फॉर्म होता है garden reach ship builders and engineer, ये कोलकाता में है। अगला क्वेश्चन है, नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 का थीम क्या है? यहाँ पर पूछा गया है कि नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 में हुआ है, जो 2021 का थीम क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? Inclusive growth of the nation, metrology for the inclusive growth of the nation, option C. याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव की थीम क्या है? Metrology for the inclusive growth of the nation. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है पंकज मित्तल, ऑप्शन सी।
ये कौन बने हैं? ये चीफ जस्टिस बने हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य सरकार पत्थरबाजों, जो पत्थर मारते हैं, ठीक है, पत्थरबाजों के खिलाफ कानून बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, जो वर्ल्ड ब्रेली डे, विश्व ब्रेल दिवस, ब्रेली बोलते थे, ठीक है, किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है चार तारीख को, चार जनवरी को जो है वह ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड ब्रेली डे। अगला क्वेश्चन है, डिजिटल भुगतान सूचकांक निम्नलिखित में से किसकी एक पहल है? डिजिटल पेमेंट इंडेक्स जो है वह किसका इनिशिएटिव है? तो इसका सही आंसर है Reserve Bank of India, option B. अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने टॉयकाथिन पोर्टल लॉन्च किया है? ठीक है, तो जो टॉयकैथन पोर्टल जो है वो किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर है ये किया गया है Ministry of Education, Ministry of Textile, Ministry of Women and Child Children Development, मतलब ऑल ऑफ द अबव, याद रखना। तीनों मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वह लॉन्च किया गया है टॉयकैथॉन पोर्टल। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री ने पाकिस्तानी प्रवासी महिला के कल्याण के लिए मलाला यूसुफजई छात्रवृत्ति अधिनियम पारित किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस कंट्री ने भी पास किया है Malala Yousafzai scholarship act Pakistani diaspora female के वेलफेयर के लिए। तो इसका सही आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरी नदी निम्नलिखित में से किस नदी की मुख्य सहायक नदी है? तो इसका जो सही आंसर है ये किसकी है? आ, ये हमारी हो जाएगी गोदावरी की। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि जो सबरी रिवर जो है वो ट्रिब्यूटरी है किसकी? मेन ट्रिब्यूटरी है गोदावरी की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राम तीर्थम मंदिर समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो ये जो टेम्पल है राम तीर्थम टेम्पल, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन बी। कौन सा मंदिर है ये? राम तीर्थम टेम्पल। ठीक है, ये भी न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ पे राम तीर्थम एक गांव है, ठीक है, विलेज पंचायत है, नेलीमारा मंडल, विशाख विजयनगरम डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश के। ठीक है, यहाँ पर जो राम जी की मूर्ति थी वो आप वैंडलाइज कर दी, मतलब तोड़ दी थी किसी ने। ठीक है, देखिए आप ये इनका सिर नहीं है ना, ये बॉडी है, तो इस वजह से ये काफ़ी न्यूज़ में था। ठीक है, ये टेम्पल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंट्री ने इस्लामिक डिफेंडर के मोर्चे पर प्रतिबंध लगा दिया है? हाल ही में किस कंट्री ने बैन कर दिया है इस्लामिक डिफेंडर फ्रंट और एफ पी आई भी बोलते हैं, तो ये किसने कर दिया? ये कर दिया इंडोनेशिया ने, ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री उइगर लोगों के खतरे का जवाब देने के लिए फाइव आईज में शामिल होगा? तो इसका सही आंसर है जापान। ठीक है, फाइव आईज में कौन इंक्लूड हो रहा है? जापान। और इसके साथ साथ कौन है इसमें ये भी देख लेते हैं। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, कनाडा, न्यूजीलैंड और यूएस। ठीक है, ये है, एक बार दोबारा बता देती हूँ, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, कनाडा, न्यूजीलैंड और यूएस, ये फाइव आईज है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में एशियाई वाटर बर्ड जनगणना 2020 आयोजित की गई? तो किस स्टेट के अंदर एशियन वाटर बर्ड सेंसस 2020 जो है वह कंडक्ट किया गया? तो इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस कंट्री के साथ निर्दिष्ट कुशल श्रमिक में भागीदारी पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इंग्लिश में बता देती हूँ। अभी हाल ही में इंडिया ने किसी कंट्री के साथ जो है वो एक पार्टनरशिप की है, एक एमओयू साइन किया है और वो सब्जेक्ट है स्पेशलाइज्ड स्किल्ड वर्कर। तो स्पेशलाइज्ड स्किल्ड वर्कर में इंडिया ने, ठीक है, जापान के साथ जो है वह एग्रीमेंट साइन किया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option A. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस कंट्री के साथ, ये सेम क्वेश्चन है, ठीक है, रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस बीमारी के जवाब में केरल और हरियाणा में एक बहुविषयक टीमों को तैनात किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने डेप्लॉयड किया है एक मल्टी डिसिप्लिनरी टीम को, ठीक है, कहाँ पर? केरला और हरियाणा में एक डिसीज़, एक बीमारी है, ठीक है, उसके रेस्पॉन्स के अगेंस्ट में जो है वह एक टीम लगाई गई है। तो वो उस बीमारी का नाम क्या है, ठीक है, उस डिसीज़ का नाम क्या है, वो है एवियन इन्फ्लुएंजा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य one nation one ration card reforms को पूरा करने वाला पहला राज्य बन गया है? जिसने पूरे राज्य ने one nation one ration card का जो रिफॉर्म्स था, ठीक है, उसको पूरा कर लिया। तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश, दोनों स्टेटों ने सारे रिफॉर्म्स पूरे कर लिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्राइम मिनिस्टर ने 450 किलोमीटर लंबी एक कोची, ठीक है, जो केरला में है, मैंगलुरु जो कि कर्नाटका में है, यहाँ पर एक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है, जिसका नाम होगा कोच्चि टू मैंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन। यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाई गई है? तो ये पूरी पाइपलाइन किसके द्वारा बनाई गई है? ये है गेल के द्वारा, ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन है 2021 और 2022 के लिए FSSAI food safety standard authority of India के द्वारा निर्धारित तेल और वसा में अनुमेय ट्रांस फैटी एसिड स्तर क्या है? यहाँ पर बताया गया है कि फसाई के द्वारा 2020 और 21 में जो ट्रांस फैटी एसिड का जो लेवल है, ठीक है, मतलब जो ऑयल और फैट का लेवल फूड में कितना होना चाहिए, तो इसकी लिमिट पूछी गई है। 2021 में इसकी लिमिट तीन परसेंट और 2022 में जो इसकी लिमिट की बात की गई है वो है दो परसेंट। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन परसेंट और दो परसेंट। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया केंद्रित ऊर्जा सुरक्षा वास्तुकला के विकास के लिए दक्षिण एशिया ग्रुप फॉर एनर्जी का प्रमुख कौन होगा? यहाँ पर बात की जा रही है कि अभी हाल ही में South Asia focused energy security architecture के लिए South Asia group for energy का हेड कौन होगा? सिंपल आप ये भी बोल सकते हैं कि South Asia group for energy, जो साउथ एशिया के अंदर जो एनर्जी होगी उसका जो ग्रुप होगा उसका हेड किसे बनाया जा रहा है? तो इसका सही आंसर है राम विनय शाही, ऑप्शन डी। राम विनय शाही को SAGE South Asia group for energy का हेड बनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने गोवा के मोरमुगांव बंदरगाह से कहाँ के लिए चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान को हरी झंडी दिखाई है? अभी हाल ही में, ठीक है, चालीस भारतीय वैज्ञानिक जो फोर्टीथ इंडियन साइंटिफिक एक्सपीडिशन जो गोवा का जो पोर्ट है मोरमुगांव वहाँ से गए हैं। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे कि वो लोग मतलब कहाँ के लिए गए हैं, तो वो अंटार्कटिक के लिए गए हैं, ठीक है, जो अंटार्कटिका है, ठीक है, वहाँ पे रिसर्च के लिए जो है एक्सप्लोरेशन के लिए गया है, एक पूरा टीम गया है, ठीक है, चालीसवां इंडियन साइंटिफिक एक्सपीडिशन गया है। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंडिया शतरंज फेडरेशन के नए प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर है संजय कपूर, ऑप्शन बी। संजय कपूर जो है जिन्हें अपॉइंट किया गया है नए president all India chess federation के। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष मलबे की बढ़ती समस्याओं से निपटने के लिए कौन सी कंट्री दुनिया का पहला लकड़ी आधारित अंतरिक्ष उपग्रह विकसित कर रहा है? क्योंकि देखो स्पेस के अंदर इतनी सैटेलाइट भेजी जाती है कि वहाँ पर मलबे की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती जा रही है। तो एक कंट्री ने डिसाइड किया है कि वो ऐसी सैटेलाइट को भेजेगा स्पेस में जो लकड़ी से बनी होगी, ताकि जब वो डिस्ट्रॉय भी हो जाए तो वो अब कुछ टाइम के बाद जो है वो खुद ही मतलब ख़त्म हो जाए, लकड़ी की बनी होगी तो। ठीक है, तो कौन सी कंट्री है? जापान, ऑप्शन डी।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तरगला टनल समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो ये जो टनल है ये जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है, ऑप्शन ए। ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो टनल समाचारों में है यह किस राज्य में या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में छत्तरगला टनल। अगला क्वेश्चन है, उद्योग मंथन जो भारतीय उद्योगों में गुणवत्ता और उत्पादकता को बढ़ावा देने के लिए एक वेबिनार है, यह निम्नलिखित में से किसकी पहल है? यहाँ पर पूछा गया है कि उद्योग मंथन, ठीक है, ये एक वेबिनार है जो कि प्रमोट करेगी जितनी भी इंडियन इंडस्ट्रीज़ है उनकी प्रोडक्टिविटी, उनकी क्वालिटी को प्रमोट करेगी। तो ये किसकी जो है वह इनिशिएटिव है? तो इसका सही आंसर है ये ministry of commerce and industries, ठीक है, option B, ministry of commerce and industries की एक पहल है। ठीक है, क्या नाम है? उद्योग मंथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंट्री में, किस सिटी में, सॉरी, ठीक है, किस शहर में केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री ने महामारी संबंधी तैयारी नवाचारों के लिए केंद्रीकृत नेटवर्क लैब का उद्घाटन किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि एक लैब बनाई जा रही है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है, के द्वारा। तो ये लैब जो है वो कहाँ बनाई जा रही है, कहाँ सेटअप किया जा रहा है ये पूरा लैब, ठीक है, जिसका काम क्या होगा, ये एक सेंट्रलाइज नेटवर्क लैब होगी, जो किसकी लैब होगी, यह coalition for epidemic preparedness innovation, जो भी अगर इस तरह की कोई महामारी फैलती है उसके लिए सेंट्रलाइज नेटवर्क लैब तैयार की जा रही है। किस सिटी में तैयार की जा रही है? फरीदाबाद में, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में ट्राइफेड ट्राई फूड पार्क स्थापित करेगा? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो ट्राइफेड जो है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के तहत काम करता है, वह ट्राइफेड को जो है स्थापित करेगा। अगला क्वेश्चन है, वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर नया रेवाड़ी नया मदार खंड किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है, ये पूरा जो आ, पूरा एक कॉरिडोर बनाया जा रहा है, ठीक है, और ये कौन सा कॉरिडोर होगा? वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट, ठीक है, तो ये राजस्थान और हरियाणा। याद रखना, new Rewari new Madar section of the western dedicated freight corridor कहाँ से होगा? ये हरियाणा और राजस्थान। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, बोथ ए एंड बी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कामधेनु गो विज्ञान प्रचार प्रसार परीक्षा समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किसकी एक पहल है? ये एक एग्जाम होगा, ठीक है, जो कि कामधेनु जो गाय है उसका विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जामिनेशन है, ये किसका इनिशिएटिव है? तो इसका सही आंसर है ये राष्ट्रीय कामधेनु आयोग का इनिशिएटिव है, ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन द्वारा चलने वाली दुनिया की पहली double stack long haul container train को हरी झंडी दिखाएंगे। यह कितनी किलोमीटर लंबी है? यहाँ पर एक ट्रेन की बात की जा रही है, ठीक है, और ये पूछा जा रहा है कि ये जो ट्रेन है वो कितनी मीटर, मतलब इसकी लेंथ क्या है, कितने किलोमीटर लंबी है, और यह वर्ल्ड की पहली double stack long haul container train है, ठीक है, डबल स्टैक होगी और कंटेनर वाली ट्रेन है। तो इसकी जो हाइट है वो, वो सॉरी इसकी जो लेंथ है, ठीक है, वो 1.5 किलोमीटर है, ठीक है, याद रखना है। जैसे ये लेंथ है ना, तो ये पूरी लेंथ कितनी है, 1.5 किलोमीटर, और ये याद रखना है ये double stack long haul container train है। अगला क्वेश्चन है, युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए किस राज्य ने लॉन्च पैड योजना शुरू की है? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। जो मध्य प्रदेश जो है वहाँ पर लॉन्च पैड स्कीम जो है वह रिलीज़ की गई है ताकि वहाँ के जो यूथ है उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सके। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 9 जनवरी को, ठीक है, प्रवासी भारतीय दिवस। और इस बार की थीम थी कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, ठीक है। ये सेलिब्रेट किया जाता है 9 जनवरी 1915 को, जब महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से मुंबई लौटकर आए थे, उसी दिन को याद करते हुए प्रवासी भारतीय दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जी किशन रेड्डी समिति समाचारों में है। ये कमेटी की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर आपसे, ये पूछा जा रहा है कि ये किस चीज़ से रिलेटेड है। तो इसका सही आंसर है कि लद्दाख के अंदर उनकी लैंग्वेज, उनकी कल्चर, उनकी लैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए एक कमेटी बनाई जा रही है और उस कमेटी के जो हेड है वह जी किशन रेड्डी हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कृषि संजीवनी बैन शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है कि ये जो कृषि संजीवनी बैन जो है वह कर्नाटका के द्वारा जो है वह लॉन्च की गई है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कर्नाटका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारत की बुजुर्ग आबादी यानी longitudinal ageing ageing studies of India पर इंडिया रिपोर्ट वेब 1 जारी किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किसके द्वारा जो है वह रिलीज की गई है एक रिपोर्ट। जो रिपोर्ट होगी वो है longitudinal ageing study of India wave 1। तो इसका जो सही आंसर है वो है ministry of health and family welfare. जो जो मिनिस्ट्री है हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, उनके द्वारा जो है वह एक रिपोर्ट रिलीज़ की गई है, ठीक है, और वो रिपोर्ट जो है वह इसके ऊपर है, लीसा के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, 2030 तक किस राज्य में दुनिया की सबसे बड़ा फ्लोटिंग सौर परियोजना शुरू की जाएगी? मतलब यहाँ पर बात की जा रही है वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, ठीक है, 2023 तक, और ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट होगा। तो ये किस स्टेट में लगाया जा रहा है? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश।
ऑप्शन सी। यहाँ पर याद रखना खांडवा डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, नर्मदा रिवर पर, ठीक है, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, Google Cloud Asia Pacific division के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है करण बाजवा। ऑप्शन ए, करण बाजवा जो है उन्हें अपॉइंट किया गया है chief Google Cloud Asia Pacific division का। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी ने अमेरिकी सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में पदभार संभाला है? तो यहाँ पर बात की जा रही है कि which Indian American has taken over as the first chief information officer of the US Army? तो इसका सही आंसर हो जाएगा doctor Raj Iyer. Doctor Raj Iyer option A जो है वो ठीक आंसर है, तो जो कि इंडियन अमेरिकन है और ये पहले चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर होंगे यूएस आर्मी में। अगला क्वेश्चन है, मेरा गांव मेरा गौरव कार्यक्रम समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किसकी एक पहल है? तो इसका सही आंसर है ये है Indian Council of Agriculture Research की एक इनिशिएटिव है, Indian Council of Agriculture Research, ठीक है, उनका एक इनिशिएटिव है मेरा गांव मेरा गौरव प्रोग्राम। अगला क्वेश्चन है नेचुरल, इसे इंग्लिश में देखिए आप, ठीक है, natural capital accounting and valuation of the ecosystem services. यहाँ पर बात की जा रही है कि जो नेचुरल कैपिटल होती है, ठीक है, जो हमें अपने इकोसिस्टम से प्राप्त होती है वो कैपिटल, ठीक है, उसका अकाउंटिंग करना, उसकी वैल्यूएशन को देखने के लिए, ठीक है, एक इंडिया फोरम 2021 किस मिनिस्ट्री के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Ministry of statistics and programme implementation के द्वारा। अच्छा क्वेश्चन है ये, ये सीधे पूछा भी जा सकता है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? N C A V E S India forum 2021, जो कि ministry of statistics and programme implementation के द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, उन्नत बायोडिजेक्टर एम के सेकेंड प्रौद्योगिकी के कार्यान्वयन के लिए किस संगठन ने एम एच ए मेट्रो के साथ ए एम यू पर हस्ताक्षर किए हैं? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने साइन किया है एम ओ यू महा मेट्रो के साथ, किसके लिए? ताकि advanced biodigester M K second technology की इम्प्लीमेंटेशन को करने के लिए। तो इसका सही आंसर है किसके द्वारा यह आ, ये पूरी जो संगठन के द्वारा ये किया जा रहा है, डीआरडीओ के साथ उन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है। तो अब इससे क्या होगा, जो रेलवे के अंदर जो सुविधा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, वो अब मेट्रो के अंदर भी प्रोवाइड की जाएगी। Biodigester M K second technology implement की जाएगी मेट्रो में।
ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉन सीवर सैनिटेशन टेक्नोलॉजी है ये, याद रखना। ठीक है, सैनिटेशन की सुविधा अब मेट्रो में भी प्रोवाइड की जाएगी और जो टेक्निक यूज़ की जाएगी वो बायोडाइजेस्टर एम के सेकेंड टेक्नोलॉजी होगी और डीआरडीओ ने इसके साथ एग्रीमेंट भी किया है। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री ने Fateh one guided multi launch rocket system का टेस्ट किया है? तो इसका सही आंसर है फतेह जो है वह किसके द्वारा की गई है? वह पाकिस्तान के द्वारा जो है ये रॉकेट जो है वो लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है ए I F F के पहले उप महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है किसको नियुक्त किया गया? अभिषेक यादव, ऑप्शन सी। ठीक है, अभिषेक यादव को, ठीक है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के general secretary, deputy general secretary के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने सतर्कता अधिकारियों के लिए सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में लॉन्च किया गया है सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप, जिससे क्या होगा, जो ऑफिसर्स होंगे उन पर नज़र रखी जा सकती है। ठीक है, तो ये किसके द्वारा किया गया? जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा। ठीक है, याद रखना जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया है एक सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को मजबूत करने के लिए एक माल व्यापक विकास पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर है इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया एक फ्रेट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को मजबूत किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, कितने भारतीय भाषाओं में N I X A X I, ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है कि जो N I X C I X I जो है वह एक निःशुल्क अंतर्राष्ट्रीय डोमेन नाम I D N की पेशकश करेगा। तो कितनी लैंग्वेज में जो है वह डोमेन नेम जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे एन आई एक्स आई के द्वारा? तो इसका जो सही आंसर है वो है बाईस लैंग्वेज में, ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में चेरी ब्लॉसम माओ उत्सव आयोजित किया गया है? तो इसका सही आंसर है मणिपुर, ऑप्शन ए। मणिपुर में जो है वह चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल जो है वह आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस दिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है बारह जनवरी को जो है वह नेशनल यूथ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी जो है वह इसका ठीक आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने रक्षा कर्मियों के लिए शौर्य वेतन खाता शुरू किया है? तो शौर्य Salary account defence personnel के लिए किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है? Bandhan bank. Option B, Bandhan bank के द्वारा शौर्य सैलरी अकाउंट जो है वह लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्चुअल इंटरनेशनल अखंड सम्मेलन एडुकोन 2020 का विषय क्या है? यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि एक वर्चुअल इंटरनेशनल अखंड कॉन्फ्रेंस एडुकॉन 2020 की थीम क्या है? तो इसका सही आंसर है envisaging education for transforming youth to restore global peace. ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है किस तरह से एजुकेशन को बढ़ाना ताकि यूथ को वह ग्लोबल पीस के लिए रिस्टोर कर सकें। ठीक है, तो एक बार आप खुद भी देख लीजिए इसको, envisaging education for transforming youth to restore global peace, global peace को प्राप्त करने के लिए यूज़ करना यूथ को। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हिंदी डे, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है 10 जनवरी को हम वर्ल्ड हिंदी डे जो है वह ऑब्जर्व करते हैं। और अभी ये world Hindi day conference held in Nagpur. अगला क्वेश्चन है, किस सिटी में भारत के पहले प्रवासी श्रमिक सेल का उद्घाटन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है कहाँ पर किया गया? सूरत में। सूरत के अंदर इंडिया का पहला माइग्रेंट वर्कर सेल जो है वह इनॉग्रेट किया गया। ऑप्शन बी, सूरत में फर्स्ट काइंड इस तरह का पहला माइग्रेंट वर्कर सेल जो है वह इनॉग्रेट किया गया। अगला क्वेश्चन है, किस स्टेट ने लॉन्च की एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है डिजी नेस्ट? तो इसका सही आंसर है पंजाब के अंदर जो है वह डिजी नेस्ट नाम की एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई। अगला क्वेश्चन है, फोर्थ वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2021 किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है पंज सॉरी केरला में किया जाएगा। ऑप्शन ही नहीं आप तो ठीक है। केरला के अंदर जो है वह फोर्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल 2021 जो है वह ऑर्गेनाइज किया जाएगा। याद रखना यहाँ पर बात की जा रही है ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल की। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मंत्रालय खादी प्राकृतिक पेंट पेंट नामक पर्यावरण के अनुकूल गैर विषैले पेंट लॉन्च करेगा? ठीक है, तो यहाँ पर पेंट की बात की जा रही है तो किसके द्वारा? जो हमारी एमएसएमई मिनिस्ट्री है उसके द्वारा। ठीक है, एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वह लॉन्च किया जाएगा eco friendly non toxic paint, जिसका नाम क्या होगा? खादी प्राकृतिक पेंट। अगला क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की निम्नलिखित में से किस समिति की अध्यक्षता भारत द्वारा की जाएगी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी।
Counter terrorism committee, Taliban sanction committee, Libya sanction committee, इन तीनों कमेटी की जो चेयर चेयरमैनशिप जो होगी, ठीक है, वो इंडिया के द्वारा ही की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने सामुदायिक वन प्रबंधन के लिए कॉज फॉर्म वेबसाइट शुरू की है? तो ये जो वेबसाइट है, सॉरी, कॉज फॉर्म वेबसाइट शुरू की गई है अरुणाचल प्रदेश के द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Sorry sorry Manipur, option C. Manipur ने लॉन्च किया है कॉज फॉर्म वेबसाइट ताकि कम्युनिटी फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए। थोड़ा इसको डिटेल में भी देख लेते हैं, ठीक है। इम्फाल, ठीक है, जो कि मणिपुर में, मणिपुर की कैपिटल भी है। Forest environment and climate change minister, ठीक है, जिनके द्वारा लॉन्च की गई है एक वेबसाइट किसके लिए? Community based sustainable forest management, ताकि वाटर रिसोर्सेज को कंजर्व किया जा सके मणिपुर में। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक शौचालय में महिलाओं के लिए किस सिटी ने पीरियड रूम स्थापित किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है थाने, ऑप्शन डी। थाने में जो है वह एक पीरियड रूम जो है वह सेटअप किया गया है वुमेन के लिए पब्लिक टॉयलेट पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में light detection and ranging survey, lidar बोलते हैं जिसे, तकनीक सर्वेक्षण किस रेल गलियारे के लिए शुरू किया गया है? जो हमारी रेल होती है, ट्रेन जो होती है, वहाँ पर लिडार टेक्नोलॉजी के द्वारा सर्वे करवाया जा रहा है। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि वो कौन सा कॉरिडोर होगा जहाँ पर ये लिडार जो टेक्नोलॉजी है वह यूज़ की जा रही है। तो इसका सही आंसर है जो Delhi Varanasi high speed rail corridor use किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, वाहन पोर्टल जो समाचारों में है यह किस मंत्रालय की एक पहल है? तो इसका सही आंसर है ministry of road transport and highway. नाम से भी समझ में आ रहा है वाहन कहाँ चलते हैं, रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, थाउजेंड आइलैंड समाचारों में है यह किस कंट्री का हिस्सा है? तो थाउजेंड आइलैंड जो है वो इंडोनेशिया के मतलब हिस्सा है, पार्ट है, ठीक है। थाउजेंड आइलैंड कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। अगला क्वेश्चन है, भारत में वैनेडियम का प्रमुख उत्पादक करने वाला राज्य कौन सा बन जाएगा? तो इसका सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश जो है वो भारत में वैनेडियम का प्रमुख उत्पादक है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने केंद्रीकृत भुगतान प्रणाली में बड़े मूल्य के लेन देन के लिए कानूनी इकाई पहचानकर्ता की शुरुआत की है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस बैंक ने इंट्रोड्यूस किया है लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, ताकि लार्ज वैल्यू का ट्रांजैक्शन जब भी किया जाए सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम से तो उनको इंट्रोड्यूस किया जाए लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर के द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा reserve bank of India, option B.
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दजगांव घाटी समाचारों में है, यह किन राज्यों की सीमा के बीच स्थित है? तो ये है नागालैंड और मणिपुर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, नागालैंड और मणिपुर यहाँ पर स्थित है दजगांव वैली। ये आप यहाँ पे लोकेशन देख सकते हैं मैप में, ये नागालैंड, ये मणिपुर, यहाँ पे दजगांव वैली एंड सराउंडिंग हिल्स, ठीक है। यहाँ पर आग लग गई थी इसलिए ये न्यूज़ में थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राज्य स्तरीय गतिविधियों के लिए राज्य नामित एजेंसी के लिए साथी पोर्टल विकसित किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि साथी पोर्टल जो है किसके द्वारा विकसित किया गया है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है bureau of energy efficiency, option B. Bureau of energy efficiency जिन्होंने डेवलप किया है साथी पोर्टल, और यह स्टेट डेजिग्नेटेड एजेंसी के लिए जो है वह स्टेट लेवल एक्टिविटीज़ के लिए भी यह पोर्टल डेवलप किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पार्लर खबरों में है, यह क्या है? तो इस, ये एक सोशल नेटवर्किंग साइट है अमेरिका की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D, American all technology micro blogging and social networking service. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बंदरगाह में सागर अन्वेषिका तटीय अनुसंधान पोत का उद्घाटन किया गया है? तो सागर अन्वेषिका जो है, अन्वेषिका, ठीक है, कोस्टल रिसर्च वेसल है, ये कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है? सागर अन्वेषिका। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? Chennai port trust. Chennai port trust पर सागर अन्वेषिका कोस्टल रिसर्च वेसल को इनॉग्रेट किया गया है। ये आप देख सकते हैं सागर अन्वेषिका। अगला क्वेश्चन है, किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी ने Khelo India ice hockey tournament का आयोजन किया, मतलब किया जा रहा है क्योंकि अब तो हो गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है लद्दाख। ये याद रखना, ये फर्स्ट एडिशन की बात की गई है Khelo India ice hockey tournament की। Khelo India ice hockey tournament कहाँ पर हुआ? लद्दाख में। अगला क्वेश्चन है, कैराकल को हाल ही में गंभीर रूप से लुप्त प्राय प्रजातियों की सूची में जोड़ा गया है। कैराकल को यह किस राज्य में पाया जाता है? तो कैराकल कहाँ पे पाया जाता है? यह राजस्थान और गुजरात दोनों ही स्टेट में पाया जाता है कैराकल, ठीक है। और इसे अभी कहाँ पर ऐड किया गया है? इसे endangered species, critically endangered species में लिस्ट किया गया है, गंभीर रूप से लुप्त प्राय प्रजातियों की सूची में जोड़ा गया है। ये आप देख सकते हैं इस तरह का एक ये जानवर है। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने भारतीय जू ढांचे का प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन लॉन्च किया है? Which of the following has launched the management effectiveness evaluation of Indian zoos framework? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Ministry of environment forest and climate change, जिनके द्वारा अभी लॉन्च किया गया है मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन। जितने भी इंडिया के जू फैम जू हैं, ठीक है, चिड़ियाघर हैं, उनके फ्रेमवर्क के लिए एक मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन लॉन्च किया गया है ministry of environment forest and climate change के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, फिफ्टी फर्स्ट वे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव भारत का फोकस देश कौन सा है? तो इसका सही आंसर है बांग्लादेश, ऑप्शन बी। ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है international film festival of India का फोकस कंट्री के बारे में। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रशासन के लिए सशक्त पैनल का प्रमुख कौन बना है? जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है उसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक पैनल तैयार किया गया है और उस पैनल का जो हेड है वह कौन बना है? तो इसका सही answer R S Sharma, option A. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अल उल्ला शहर खबरों में है, यह किस कंट्री में है, ये सिटी कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर है यह सऊदी अरेबिया की एक कंट्री है, सिटी है। जो सऊदी अरेबिया कंट्री है उसकी एक सिटी है अल उल्ला। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में माघ बिहू उत्सव मनाया जाएगा? तो इसका सही आंसर है ये जो बिहू फेस्टिवल जो है वो कहाँ पे सेलिब्रेट किए जाते हैं? वो असम में सेलिब्रेट किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में मुफ्त जल योजना शुरू की गई है? ठीक है, किस सिटी में फ्री वाटर स्कीम जो है वह लॉन्च की गई है? तो हैदराबाद के अंदर जो है वो लॉन्च किया गया है मुफ्त जल योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक क्या है? पिचासी। और यहाँ पर बात की किसकी की जा रही है? यहाँ पर बात की जा रही है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री संयुक्त राष्ट्र और वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर वन प्लैनेट समिट 2021 की मेजबानी करेगा? तो इसका सही आंसर है फ्रांस। फ्रांस जो है वह वन प्लैनेट समिट 2021 जो है वह इंडिया, ठीक है, विच कंट्री, मतलब जो वन प्लैनेट समिट 2021 जो है वह फ्रांस जो है यूनाइटेड नेशन और वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर जो है इसकी मेजबानी करेगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने देश की पहली सोलर इलेक्ट्रिक रोरो सेवा शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है केरला। केरला स्टेट ने अनाउंसमेंट किया है कि वह लॉन्च करेगा कंट्री की पहली सोलर इलेक्ट्रिक रोरो सर्विस। किस घाटी में पहली बार आइस क्लाइंबिंग उत्सव मनाया जा रहा है? यहाँ पर बात की जा रही है पहली बार आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल कहाँ सेलिब्रेट किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर है नुब्रा वैली, ऑप्शन बी। ये आप मैप में नुब्रा वैली देख सकते हैं, ये लेह, ठीक है, ये पूरा ये नुब्रा वैली, ठीक है, श्योक रिवर है यहाँ पर, ये श्योक रिवर है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने तीसवें राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 में अपने प्रभावी ऊर्जा संरक्षण कार्यक्रम के लिए राज्य नामित एजेंसी श्रेणी में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस किस राज्य ने, किस स्टेट ने रिसीव किया है पहला prize, first prize state designated agency category में। कैटेगरी का नाम है स्टेट डेजिग्नेटेड एजेंसी, ताकि उसने एनर्जी के कंजर्वेशन में काफ़ी अच्छा काम किया था, उसके लिए उसे तीसवें नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड दिया जा रहा है। तो इसका जो सही आंसर है वो है केरला, ऑप्शन बी। ठीक है, केरला ने फर्स्ट प्राइज प्राप्त किया है स्टेट डेजिग्नेटेड एजेंसी कैटेगरी में, एनर्जी को काफ़ी अच्छे से कंजर्व किया है केरला ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी राष्ट्रीय पार्कों और वन्यजीव अभ्यारण्य में मी मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन में निम्न में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बेस्ट परफॉर्मेंस रही है? अभी मी के द्वारा एक डेटा निकाला गया था जिसमें सबसे अच्छा, ठीक है, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो कौन सी है? तो इसका सही आंसर है तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ठीक है, ठीक है, तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो कि हिमाचल प्रदेश में है, ये सर्वे हुआ था, उसमें बेस्ट परफॉर्मेंस इन्होंने प्राप्त करी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित सी विजिल 21 एक्सरसाइज में कितने तटीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों ने भाग लिया? तो इसका सही आंसर है तेरह। ठीक है, यहाँ पर अभी एक एक्सरसाइज परफॉर्म हुई थी, ठीक है, तो यहाँ पर तेरह राज्य और यूनियन टेरिटरी ने पार्टिसिपेट किया था। नाम क्या था? सी विजिल 21 एक्सरसाइज। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने सूर्य अंतरिक्ष मौसम का पता लगाने वाले दो हेलियोफिजिक्स मिशनों को मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर है किसने दिया है? नासा ने। जो नासा ऑर्गेनाइजेशन है उसने अपनी परमिशन दे दी है कि वह दो हेलियोफिजिक्स मिशन जो कि एक्सप्लोर करेंगे सन को, स्पेस को, वेदर को, ठीक है, उसके लिए इनको मंजूरी दे दी है। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय खाद्य सुरक्षा agency, European food safety agency द्वारा मानव भोजन के रूप में अनुमोदित पहला कीट कौन सा है? अब यूरोप के खाने में एक कीट डाला जाएगा, उस कीट का नाम क्या होगा? इसका नाम है मील वॉर्म्स। ये आप देख सकते हैं, ये कीड़े जो हैं, मील वॉर्म्स जो हैं, वह यूरोप के जो लोगों के जो खाना होगा वहाँ पर डाले जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो मील वॉर्म्स जो हैं इनमें प्रोटीन, फैट और फाइबर काफ़ी रिच है। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस कंट्री ने हाल ही में सुनामी अर्ली वार्निंग सेंटर और सैंड एंड डस्ट तूफानों की प्रारंभिक चेतावनियों के लिए वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही आंसर है United Arab Emirates, option A. ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो है और इंडिया, ठीक है, इन्होंने एमओयू साइन किया है ताकि दोनों मिलकर साइंटिफिक और टेक्निकल कॉरपोरेशन पर मिलकर काम करेंगे और जो एरियाज होंगे वो होंगे कि सुनामी के बारे में पहले से ही सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करना, ठीक है, अगर कोई सैंड या डस्ट स्टॉर्म आता है तो उसके लिए भी अर्ली वार्निंग जारी करना।
अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किस सिटी में किया गया है? तो जो फायर पार्क है वह कहाँ बनाया गया? भुवनेश्वर में, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, कोलैब कैड समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो कोलैब कैब जो है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है all of the above. CBSE भी हो गया, ministry of education, national informatics centre, इन सबके द्वारा मिलकर कोलैब कैड जो है उसे लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सिटी में मकर संक्रांति को सुकारात के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति को सुकारात के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, कायाकल्प पुरस्कार समाचारों में है, यह किस मंत्रालय द्वारा दिया जाता है? तो ये जो अवार्ड है कायाकल्प, ये दिया जाता है ministry of health and family welfare के द्वारा। ऑप्शन ए जो है वो इसका ठीक आंसर है। Ministry of health and family welfare के द्वारा जो है वह कायाकल्प अवार्ड जो है वह दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को केंद्र सरकार की नई साक्षरता योजना पढ़ना लिखना अभियान में शामिल किया गया है? तो इसका सही आंसर है केरला। केरला स्टेट को अभी इंक्लूड किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के नए लिटरेसी स्कीम में, जिसका नाम है पढ़ना लिखना अभियान। अगला क्वेश्चन है, डिजिटल लैंडिंग धोखाधड़ी को विनियमित करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा गठित कार्य समूह के चेयरपर्सन कौन है? तो इसका सही आंसर है जयंत कुमार देश। जयंत कुमार दश जिन्हें चेयरमैन बनाया गया है, जो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो डिजिटल लैंडिंग जो फ्रॉड्स होते हैं, डिजिटल लैंडिंग से रिलेटेड जो भी फ्रॉड्स होते हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए चेयरमैन बनाया गया है जयंत कुमार देश को। इसी के साथ जो है वो पार्ट फर्स्ट जो है वो ख़त्म होता है। जनवरी का पूरा कंपाइलेशन था, अभी सेकंड पार्ट जल्द ही आ जाएगा। Thank you so much.